Hello friends, आज मैं आपके साथ एक 3 bhk वाला प्लान शेयर करूंगा। 3 bhk जो north face का रहेगा, north face, ठीक है। तो ये जो प्लान बना रहा हूँ इसका जो डायमेंशन है ये है 35 feet into 40 feet equal to 1400 square feet, ठीक है। जो बिल्डअप एरिया है 1400 square feet का। तो पहले हम जो आउटर वॉल है इसे कलर कर लेंगे, वॉल फिलिंग कर लेंगे। इस इसे इधर भी इसे फिलअप कर देते हैं। जहाँ पर ज़रूरत है विंडो छोड़ना उसमें विंडो छोड़ के बाकी सब जगह पे ऐसे कलर कर लेंगे। ये जो आउटर वॉल कर रहा हूँ, ये आउटर वॉल मैंने 9 इंच का रखा हूँ और जो इनर वॉल, ये जो पार्टीशन वॉल है जो ड्रा कर रहा हूँ, ये सब 5 इंच का रखा हूँ। तो पहले हम जो वर्टिकल वॉल्स है इसे कलर कर लेते हैं, पार्टीशन वॉल। इसके बाद हॉरिजॉन्टल वॉल को भी ऐसे ही कलर कर देंगे ऐसे। फिर हॉरिजॉन्टल वॉल जो प्लान में हमारा हॉरिजॉन्टल है वही वॉल, ये भी हमारा 5 इंच का रहेगा, सब पार्टीशन वॉल 5 इंच का रहेगा, ठीक है। इधर और इधर ऐसे। तो आप देखते जाइए, इस प्लान के बारे में आपको डिटेल्स में भी मैं बताऊंगा, रूम्स वगैरह का डायमेंशन, कहाँ पर कौन सा रूम है, सब कुछ, ठीक है। इधर तो अभी हम क्या करेंगे, ऐसे ग्रीन कलर में वेंटिलेटर और विंडो को कलर कर देंगे। ये हो गया। अभी डोर्स सीक्वेंसली एक एक करके हम लोग करते जाएंगे। डोर्स कहाँ पर डोर्स लगेगा वो सब मार्किंग कर देंगे, आइडेंटिफाई कर देंगे। फिर इधर डोर लगेगा, ये सब डोर तीन फीट का रहेगा और टॉयलेट बाथरूम का दो फीट तीन इंच का, ठीक है। तो दोस्तों मैंने ये प्लान पूरा वास्तु के हिसाब से बनाए हैं, आप लास्ट तक देख लीजिए। तो ये रहा आपका प्लान। अभी इस प्लान के बारे में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस प्लान के बारे में आपको मैं डिटेल्स में बताता हूँ। इधर है हमारा <clears throat> ईस्ट की दिशा, पूर्व की, इधर वेस्ट, इस तरफ नॉर्थ <clears throat> और इधर साउथ। हमारा जो प्लॉट का साइज जो लेंथ में है ये है फोर्टी फीट और इधर ये है विड्थ में थर्टी फाइव फीट का, ठीक है। फिर ये हमारा इस तरफ आगे की तरफ नॉर्थ में मेन रोड गया है, आगे की तरफ नॉर्थ है, ये north face का प्लान रहेगा हमारा। तो हम यहाँ पे एक गेट लगाएंगे, बड़ा सा गेट जो लोहे का गेट रहता है, ये वाला गेट लगाएंगे, ठीक है। नौ फीट का ये गेट लगाएंगे, नौ फीट का या दस फीट का, मैंने नौ फीट के हिसाब से रखे हैं। तो इधर एंट्री करने के बाद हमको ये रहा पार्किंग एरिया, कार पार्किंग के लिए अरेंजमेंट किए हैं। इसका जो चौड़ाई है यहाँ तक कि ये है ग्यारह फीट सेवन इंच और लेंथ जो है चौदह फीट छः इंच का, ठीक है। तो इधर जाएंगे तो ये रहा हमारा मेन डोर, जो एंट्रेंस कहते हैं हम लोग यहाँ पे घर में एंट्री करेंगे, एंट्रेंस है। तो ये जो डोर रहा वो फोर फीट का रखेंगे हमने। फिर अंदर जाने से ये मिला हमको living cum drawing room, drawing room, ठीक है। इसका जो चौड़ाई है, डायमेंशन चौड़ाई है ग्यारह फीट और लेंथ में यहाँ से यहाँ तक की ये है हमारा 18 फीट 10 इंच, अठारह फीट 10 इंच का बड़ा सा रूम है। हम यहाँ पे आराम से कर पाएंगे। यहाँ पे आएंगे तो ये हमारा एक puja room जो विड्थ में पाँच फीट है, फाइव फीट, और लेंथ में सिक्स फीट है, छः फीट का, ठीक है। यहाँ पे हमने पास छोड़े हैं चार फीट का। इधर आएंगे तो ये रहा हमारा किचन जो कम डाइनिंग रूम भी रखे हैं इसमें, किचन कम डाइनिंग बड़ा सा रूम है। इसका जो डायमेंशन है ये है तेरह फीट विड्थ में और लेंथ में ये है हमारा फिफ्टीन फीट सिक्स इंच का बड़ा सा है। तो ये जो किचन है हमारा साउथ ईस्ट कॉर्नर पे रखा हूँ, वास्तु के हिसाब से पूरा बनाया हूँ। यहाँ पे हमने सेट करेंगे ये। इधर भी हम एक स्टोर अरेंजमेंट किए हैं किचन के साथ, जिसका चौड़ाई है सिक्स फीट और लेंथ है एट फीट सेवन इंच का, ठीक है। फिर इधर जाएंगे तो इस तरफ देखिए, इधर एक हमारा पहला बेडरूम, बेडरूम वन, हम इसे गेस्ट बेडरूम के कर सकते हैं। इसका जो चौड़ाई है यह है दस फीट और लेंथ में हमको बारह फीट मिलेगा, बारह फीट का, ठीक है। फिर इस तरफ जाएंगे तो ये रहा है कि bedroom, second bedroom, bedroom two, two. इसका जो चौड़ाई है ये है ग्यारह फीट और लेंथ है बारह फीट, ठीक है। तो इधर जाएंगे तो ये कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम जो लिविंग रूम के साथ अटैच है। इसका जो चौड़ाई है ये है फोर फीट और लेंथ में सेवन फीट है। फिर इस तरफ आएंगे तो ये रहा हमारा ऊपर जाने के लिए रास्ता, जो सीढ़ी है ऊपर जाने के लिए हम लोग बनाए हैं ये सीढ़ी। ये जो सीढ़ी का जो चौड़ाई रहेगा तीन फीट का रहेगा। हम यहाँ जाएंगे, फिर टर्न करेंगे लेफ्ट टर्न, फिर लेफ्ट टर्न करके ऊपर जाएंगे। फिर ये रहा हमारा लास्ट रूम, बेडरूम, जो मास्टर बेडरूम कहलाएगा। मास्टर बेडरूम जो साउथ वेस्ट कॉर्नर पे रखा हूँ। ये वास्तु के हिसाब से साउथ वेस्ट कॉर्नर पे रहना चाहिए। इसका जो चौड़ाई है ये ग्यारह फीट और लेंथ है तेरह फीट का। इसके साथ मैंने एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम रखा हूँ, जो इसका चौड़ाई है फोर फीट और लेंथ है सिक्स फीट। तो ये रहा आपका पूरा प्लान। अभी आगे की तरफ मैंने देखी है दो फीट का एक स्पेस छोड़ा हूँ। यहाँ पे हमारा छज्जा बाहर आएगा और डिजाइन करेंगे घर का। तो इस घर में कितने टू कलम लगेगा और कहाँ कहाँ पे कलम लगेगा अभी मैं आपको ये बताऊंगा। तो ये रहा आपका कॉलम वन टू, इधर एक देंगे थ्री फोर, फिर five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, sixteen तो कॉलम इधर एक सेवनटीन एटीन नाइनटीन, एक दो तीन, ये जो तीन तो कॉलम हमारा एलिवेशन में काम में आएगा, जो डिजाइन करने में हमको काम आएगा। तो ये जो सोलह तो कॉलम पे हमारा घर का लोड पूरा बेस करेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये प्लान पसंद आया होगा। तो एक लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you.